नमस्कार सल्क टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सुरुची गौर आए करतें खबरों के शर्वाज सबसे पहले नस डालतें आज की हेड्लाइन्स पर हेड्लाइन्स स्पॉंसरेट भागलपूर सीटी डबलपर श्रावनी मिला की तैयारी को लेकर भूर राजश्व मंत्री ने अधिकारियों के साथ की समिक्षा बैठक बहतर विवस्था करने के दिये निर्देज स्टीएफ और बाका पुलीस के ज्वाइंट आपरेशन में तसकरी कर ले जा रहे साथ कुइंटल गाजा बरामत दो गिरफतार दियारम तनुचंद्रा ने सुल्तान गंज रेलवे स्टेशन परिशर का किया निरिक्षन कावरियों को बेहतर सुविधा उपलब्ध कराने की कही बात विश्वजन संख्या दिवश को लेकर जुले भर में कई कारिक्रमों का हुआ आयोजन डियम ने हरी जंडी दिखा कर जागरुकता रत को किया रवाना और शुक्रवार को मनाये जाएगा तिलकामाजी भागलपूर विश्विध्याले का साथमा स्थापना दिवर्शारी तैयारी हुई पूरी और अब खबरे विस्तार से शावनी मेला की तैयारी को लेकर गुरुवार को भागलपूर प्रमंडलिय सभागार में सूबे के भूमी सुधार एवं राजश्व मंत्री राम नरायन मंडल की अध्यक्षिता में समिक्षा बैठक आयोजित की गई बैठक में भागलपूर बांका एवं मुंगेर जिले में पढ़ने वाले कावरिया पत में कावरियों की सुविदा के लिए व्यापक अस्तर पर कारी करने को लेकर चर्चा हुई मंत्री राम नरायन मंडल ने भागलपूर की प्रमंडली आयक्त वंदना की नी डियाईजी विकास वैभब तीनो जिलों के डियम एवं एसपी से श्रावनी मेला तैयारी से सम्मंधित जानकारी ली इस दोरान भूर आजश्व विभाग के प्रधान सचीब ब्रजेस महरुत्रा ने सभी अधिकारियों से मेला से सम्मंधित जानकारी ली और तेजी से कारिकर कावरियों को हर प्रकार की जंस्विधा मुहिया कराने का निर देश दिया इस दोरान कावरिया पत में 24 घंटे बिजली आपूर्ती करने मार्ग में बालू बिचाने स्वास विवस्था बेहतर करने जगह जगह पेजल की विवस्था करने कावरिया मार्ग को समय से पुर्व दुरुस्त करने सोचाले एवं अस्तानागार की विवस्ता करने और विशामालाई की विवस्ता करने के साथ पूरे कावरिया मार्ग में सुरक्षा के व्यापक इंतजाम करने को लेकर मंत्री ने दिशानर देश दिया बैठक में भागलपूर के डियम प्रनप कुमार, बांका डियम कुंदन कुमार, मुंगेर डियम, SSP आशिश भारती, मुंगेर एवं बांका के SP के अलावा विविन विभागों के पदादी कारी मौजूद थे वहीं बैठक के बाद मंत्री ने एक प्रेस कांफरेंस का आयोजन किया जिसमें श्रावनी मेला तैयारी के बारे में विस्तार पुर्वग जानकारी दी गई मंत्री ने कहा कि इस बार के श्रावनी मेला में पहले से और बहतर शुविधा कावरियों को मुहया कराई जाएगी उन्होंने कहा कि सरकार एवं राजश्व विभाग मेले की तैयारी को लेकर सजग है एक सवाल के जवाब में मंत्री ने कहा कि श्रावनी मेला राजस वसूली के लिए नहीं बलकी दूर दरास से आने वाले कावरियों एवं श्रधालों को सुविधा प्रदान करने के लिए लगाया जाता है बिगत पिछले साल जो एक कामरिया मेला हुआ है उससे ज्यादा इस वार कामरियों को सुविधा कामरिया आने वाले इस मेले में उनको सुविधा प्रदान कराई जैंग पुछ कमियां के बारे में हमने जानकारी पूछा यह बालू विछाने के बारे में 24 घंटा विजली के बारे में स्वास्त के बारे में और पेजल के समद्ध सभी ने संतोस प्रद्जबाब दिया है कि लिए को कुछ आवंटन की आवश्कता थी जो राजस्य विवाग ने आवंटन दिया अन्मी विवागों ने विवावंटन भी प्रयाप राज की सरकार मुहया कराई पुलीस ने गुप्तूश्रा की आधार पर जारकंड की ओर से आ रही ट्रकों को रोक कर तलासी अभ्यान चलाया इस दोरान एक ट्रक से 71 पैकेट गांजा को बरामत किया गया है DSP मुख्याले संजे कुमार एवं 12 हाट सीयो की मौजूदगी में जब्त गांजे को सील किया गया वहीं पुलीस ड्रैवर से पूस्ताच में जुड़ गई है हम आपको बता दे की सावन महीने में गांजा की खपत कावरिया छेतर में बढ़ जाती है विश्व प्रशिद श्रावनी मेला की तैयारी को लेकर DRM तनू चंद्रा ने सुल्तान गंज स्टेशन का निरिक्शन किया इस दोरान इस्टेशन परीसर में पानी वर सौचाले को दूरुस्त रखने का निर्देश दिया गया एवं प्लेटफॉर्म एवं रेलवे ट्रेक की विवस्था को जल्द से जल्द ठीक करने का निर्देश दिया साफ सफाई को मद्दे नजर रखते हुए जल्द से जल्द सफाई करने का निर्देश दिया गया है इस दौरान रेल्वे के तमाम अधीकारियों के साथ बैठक भी की गई बैठक के दौरान शावनी मेला की विदी विवस्ता की जानकारी DRM ने ली इस दौरान मीडिया को बताया कि पिछले वर्स की भाती, इस वर्स जल मिदार की पानी चम्ता एवं 140 की भी विवस्था को बढ़ा दी गई है सुरक्षा में 100 से अधिक पुरुष पुलीस बल एवं महिला पुलीस बल की तैनाती की जाएगी इस्टेशन परीसर में डॉक्टर की न्यूकती 24 गंटे रहेगी तथा एंबुलेंस की विवस्था भी रहेगी इस मौके पर स्टेशन मास्टर सुनील कुमार, दीपक कुमार, आरपी अफ इंचार्ज अनील कुमार सिंग एवं रेलबे के तमाम विभाग के अधिकारी मौजुग थे विश्व जनसंख्या दिवस को लेकर गुरुवार को डियम प्रणप कुमार, डीडीसी सुनील कुमार, स्डियो आसिस नारायन और सिविल सर्जन विजय कुमार सिंग ने हरी जंडी दिखा कर जागरुकता रत को रवाना किया जनसंख्या दर नियंतरन हो सके, इसके लिए जागरुकता रत एक पखवारे तक जिले के विविन ग्रामीन छेत्रों में जाकर लोगों को परिवार नियोजन के प्रती जागरुक करेगा डियम ने का कि तेजी से बढ़ाई जनसंख्या समाज के विकास में बाधक है और दमपत्ती की सेहत पर भी इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है जागरुक करेगा कि दो वुच्छे से अधिक जो है वो सेहत प्रतिक नहीं है और समाज के विकास उसके नहीं है तो लोगों में परिवार नियोजन को लेकर के जागरुक का अब भावार्वारी कॉलेज में एन्सस के द्वारा विश्व जनसंख्या दिवस पर सैमिनार का आयोजन किया गया सैमिनार में प्राशारे डॉक्टर गुरुदेब कुमार, डॉक्टर अनील कुमार्तिवारी, डॉक्टर प्रवीन कुमार सिन्ना ने अपने अपने विशार प्रकट किये। को NSS के कारिक्रम पदादिकारी डॉक्टर आसिस मिस्रा ने मोमेंटों देकर समानित किया मौके पर डॉक्टर स्वस्तिका दास राम सिवक्सिक समेत कई सिक्षक और छात्र शात्रा मौजूद थे आज जो है राष्टी सेवा योजना मारवाडी महाविद्याले भागल प्रूट के द्वारा विश्व जनसंख्या दिवस पर कारिक्रम आउजित किया गया है जिसमें सेमिनार है धेर सारे बच्चे इसको जागरूप करना है क्योंकि 1987 में आज ही के दिन विश्व की जनसंख् को किस तरीके से कंट्रोल करते हुए आर्थिक विकास करें और दोनों की बीच एक संतुलन बनाये रखें तिलकामाजी भागलपूर विश्व द्याले का साथवा अस्थापना दिवस शुक्रवार को मनाया जाएगा इसको लेकर सभी तैयारी पूरी कर ली गई है गुरुवार को DSW कारियाले में करमशारी मनी सुधर्शन बर्राम सिंग समेत कई कर्मी अस्थापना दिवस समारों को लेकर आमंत्रन कार्ड विभिन कॉलेज, पीजी बिभाग, सिंडिकेट, सीनिर सदस समेत छात्र संग के प्रतिनीधियों को भेशते दिखे वहीं दूर दराज के लोगों को DSW डॉक्टर योगेंद्र महतो ने मुवाईल से सूचना दी कारिक्रम का आयोजन विभिविद्याले के सीनेट हौल में होगा रजिस्टरार करनल अरुन कुमार सिंग एवं वित्परामर्शी पदम कांत ज्रान ने बताया कि समारों के दौरान विभिविद्याले और संबंध इकाई से अवकास द्रहन करने वाले सुल्लस सिक्षुकेतर करमशारियों को जबकि DSW डॉक्टर योगेंद महतो ने कहा कि तिलकामाजी भागल पुर्विष्विद्याले की अस्थापना 12 जुलाई 1960 इस वी को हुई थी दुरशना 12 जुलाई 1960 को विष्विद्याले अस्थापित हुआ ये साथमा अस्थापना दिवश है तो परमपरा कनुशार तिलकामाजी के नाम पर ये विष्विद्याले है सही तिलकामाजी के नाम पर तो फ़ले मलयारकन उनका होता है और फिर कुल ध्वज फाराय जाता है फिर हम लोग सीनेट हौल में जमा होते हैं और यह हमारी अदिति होते हैं विस्विद्याले के बदादीकारी होते हैं सिक्षक्सन के नेता होते हैं जमीन विवात को लेकर भागलपूर के लोधी पूर थाना छेत्र खुटहा में चचेरे भाई डे रिटाइड आर्मी जवान की गोली मार कर हत्या कर दी घट्टाओ का नजाम देने के बाद सभी आरोपी फरार हो गया बताया जा रहा है कि रिटाइड जवान गनेश यादब अपने रिस्तिदार के घर शादी समहरों में शामिल होने बुद्धवार की राद कए इसी दौरान बारात निकलते ही पहले से घात लगाए चचेरे भाईयों ने ताबर तोड गोलियां चलानी शुरू कर दी जिसके बाद बारात में भगदर मच गई इस दौरान परिज्डों ने गंबी रंबस्था में इलाज के लिए गनेश यादब को माया गंज अस्पताल में भरती कर आया जहां उसकी मौत हो गई मृतक की पत्नी सरश्वती देवी ने कहा कि दो फीट जमीन के लिए भाईयों के बीच पिछले एक वर्सों से विवाद चल रहा था इसी दौरान मौका देखते ही देवर ने गोली मार कर हत्या कर दी घटना के बाद पूरे इलाके में देश्वत का माहौल है वहीं पुलीस घटना की जाच में जुट गई है वक्तो चला एक छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद आप देखते रहें सिल्क टीवी जाटे रहें आपकोबसे लिए हां झाल ब्रेक के बाद एक फिर से आपका स्वागत है आप देखने हैं सिल्क टीवी आएद देखतें लिख खबर भागलपूर में बिजली विभाग की लापरवाही की कारण एक मजदूर की करंट लगने से मौत हो गई दरसल तेज बारिस के कारण जरजर हो चुका बिजली का तार तूट कर गिर रहा है बबरगंज थाना च्वेत्र के वारसली गंज निवासी पचास वर्षिया असोक यादब बुद्वार की रात मजदूरी कर वापस अपने घर लोट रहा था इसी दौरान करंट प्रवाही तार पोल से तूट कर नीचे गिर गया जिसकी चपेट में आकर मौके परी असोक य बिभाग नहीं बदल रहा है जिसके कारण यह घट ना हुई है परीजनों ने जिलाप्रशासन से सहायता रासी देने की मांग की है वही घटना के बाद परीजनों का रो रोकर बुरा हाल है भागलपूर टीनबी लाउ कॉलेज के इंद्र पर सनातक की छात्रा से पैरवी के नाम पर शोसन के प्रयास को लेकर विश्विद्याले प्रशासन सक्त हो चुका है आरोपीतो द्वारा सो कॉस का जवाब भेज़े जाने के बाद तिलका मांजी भागलपूर विश्विद्याले के रजिस्टरार करणल अरुन कुमार सिंग ने सेक्स्वल हराश्मेंट की ज रंजना को शामिल किया गया है रजिस्टरार ने कहा कि जांच रिपोर्ट आते ही दोस्यों पर कारवाई की जाएगी भागलपूर नगर निगम परिशर में गुरुवार को सफाई कर्वियों ने अपनी मांगो के समर्थन में नगर निगम प्रश्वासन के खिलाफ जमकर नारे बाजी की जोरान कर्मचारियों ने नगर निगम प्रश्वासन से बकाया वेतन भुकतान करने निगम के भरष्टाचारियों को सस्पेंड करने पटना नगर निगम की तरज पर सफाई कर्मियों एवं दैनिक मजदूर को राशी भुकतान करने एवं साथ में व तिलकामाजी भागलपूर विश्विद्यालाय में 28 जून को बीकॉम पार्ट फ्री परिक्षा के प्रश्ण पत्र लीक मामले में सेटर सा पीजी कॉमर्स के वर्यसिक्षक डॉक्टर डी एंसाह ने कहा कि कुछ अधिकारी उन्हें जान बुच कर फसाने का प्रयास कर रहे हैं कोशन आउट का जहां तक सवाल है मैंने जो कोशन सेट करके दिया था मेरे सेट में कोशन नमर 6 में मैंने वहाँ एज लिखा था मोडेशन बोर्ड में काड कर उसको एरा किया गया और कोशन जो आउट हुआ उसमें एरा करके आउट है तो असपस्ट है कि उसमें हम कहीं कि मुझे नहीं थी इसलिए उस पस्ट है कि मेरा कुशन आऊट नहीं है और जहां तक मेरे उपर यह प्रस्ण किया जाता है कि मुझे गुणा भाग नहीं आता है कुछ अरिकारी का यह कहना है मैं 40 वर्सों से एकाउंट्स का टीजर हूँ और एकाउंट्स का मैं बैकबॉन माना जाता हूँ भागलपूर विश्विद्याले का आज कॉमर्स खड़ा है तो मेरे कारण कॉमर्स खड़ा है भागलपूर विश्विद्याले में और यह कहता है कि नहीं जानता है तो यह दुर्भाग है उसके लिए मैं तो कहता हूँ आदमी मिले हम से जो कहता है गुना भाग नहीं जानता है मैं उसको बर्षों पढ़ा सकता हूँ दीन की बाद तो छोड़ दिया जाए नगश्या थाना छेत्र के गौसाला रोड इस्तित किराना व्यवसाई प्रदी भगस से अपराधियों ने दिन दहाडे हतियार के बल पर रंगदारी देने की मांग की वहीं विरोध करने पर अपराधियों ने व्यवसाई की जम कर पिटाई कर दी इसके बाद अपराधी हवाई फाइरिंग करते वे फरार हो गया अस्तानिय लोगों ने घटना की सूचना पुलीस को दी जिसके बाद मौके पर पहुचे थानाप्रभारी राज कपूर कुस वाहा ने घायल व्यवसाई से घटना के सम्मंध में जानकारी ली इस दोरान पुलीस ने घटना स्थल से खाली खोखा बरामत किया है पुलीस ने मामला दर्ज कर घायल को इलाज के लिए नुमंडल अस्पताल में भरती कराया है इस घटना के बाद व्यवसाईयों में दहशत का महौल देखा जा रहा है वहीं पुलीस ने घटना में शामिल अप राधियों को जल्द गिरफतार कर लेने की बात कही 26 जून को अंतराश्ट्रिय अमधिन श्रेद दिवस मनाया जाता है इसी को लेकर 15 दिनों तक राज भर में जागरुकता अभियान चलाए गया गुरुवार को पकवारा के समापन पर जुले के सभी पुलीस कारियाला एवं पुलीस केंद्रों में व्रिक्षा रोपन अभियान चलाए गया SSP आसिस भारती ने पुलीस केंदर में वरिक्षा रोपन कर यवाओं से परियावरन की रक्षा करने एवं नसा से दूर रहने का संदेज दिया SSP ने कहा कि जागरुकता अभियान के दौरान ऑडि वीडियो वेंड के दौरा पूरे राज में लोगों को जागरुक किया गया थे जिसे परियावरन की प्रती लोग जागरुक हो सके वहीं भागलपूर के मुजाइद पूर्थाना परिशर में भी इंस्पेक्टर राम इकबाल यादब ने व्रिक्षा रोपन किया इस दोरां पुलीस कर्मियों के सहयोग से आम वन नीम का पौधा लगाया गया और पूरे साल पौधे की देख भालकर ने परियावरन संरक्षन एवं नशाम मुक्त समाज बनाने की बात कही गई मुजाइद पूर्थाना अध्यश इंस्पेक्टर राम इकबाल यादब ने कहा कि मद निशेद को लेकर पौधा लगाया गया है और परियावरन संरक्षन के साथ शराब का सेवन नहीं करने और दूसरों को भी नहीं करने देने की सपत दिलाई गई है अगले साल जो सपत पौलिस कर्मियों की होगी तो इसी पेर के नीचे सपत होगी जब भी होगी याद करने के लिए यह एक पौधा लगाया गया तो परियावरन के लिए भी हो गया और मद निशेद का याद भी रहेगा कि हम साराब के कारोबाल नहीं होने देंगे ना पीने पीने देंगे वहीं विश्व विद्याले थाना परिशर में मध निश्य दिवस को लेकर थाना अध्य शंजे कुमार शत्यार्थी, ASI अरुन कुमार सिंग, आमूत कुमार, लक्ष्मी कुमारी, आनंद प्रकास वा समाजक कारिकरताओं ने आम, नीम्बू और फूल के कई पौधे लगाए भागलपूर क्रियेशन ट्रेडिंग की ओर से अस्थान या होटल में प्रमान पत्रवित्र शंजे के लिए हम लोगों को अमंत्रन किया गया, यह आपके शांति समीति की ओर से मैया है, खासकर उनको बहुत भन्यवाद देता हूँ, और साथी साथ मैं इस आपके जरिये, आ भागलपूर क्रियेशन ट्रेडिंग की ओर से अस्थानिया होटल में प्रमान पत्र वित्रन समहारों का आयोजन किया गया समहारों का सुभारम, रेंज डियाजी विकास वैभब सामाजिक कारीकरता प्रकास चंद्रगुपता, क्रियेशन की संचाली का मेधा जुन जुन व कारिक्रम में मुख्यमंत्री साथ मिश्चय योजना के अंतरगत संचालित कुशलिवा कारिक्रम की पढ़ाई पूरी करने वाल 41 शात्राओं को डियाजी विकास वैभब ने प्रमान पत्र दिया और क्रियेशन के कारियों की जम्प कर प्रशन साकी, डियाजी ने कहा कि यु युवाओं में विवहारी ज्यान की कमी है, मंच संचालन कुनाल कुमार नटवर ने किया खुशरी वा प्रिस्टिक्चन प्राप्त कर चुके लगबग 40 शात्र शात्राओं को आज हमारे डियाएजी सर्व स्रिविकास बैभुजी के द्वारा प्रमान पत्र देकर सम्मानत किया गया माननीय मुख्य मंतिजी का यह प्रोग्राम अब अपना पणिनाम दिखाने लगा है जिसका उधारन है कि हमारे सैंटर से ही लगबग 200 से उपर चात्र चात्राओं रोजगार प्राप्त कर चुके हैं और अंत में चलते चलते एक बार फिर से नज़गार डालते आज की हेडलाइन्स पर शावनी मिला की तैयारी को लेकर भूर राजश्व मंत्री ने अधिकारियों के साथ की समिक्षा बैठक बहतर विवस्था करने के दिये निर्देश स्टीएफ और बांका पुलीस के ज्वाइंट आपरेशन में तसकरी कर ले जा रहे साथ कुिंटल गाजा बरामत दो गिरफतार दियारम तनुचंद्रा ने सुल्तान गंज रेलवे स्टेशन परिशर का किया निरिक्षन कावरियों को बहतर सुविधा उपलब्ध कराने की कही बात विश्वजन संख्या दिवश को लेकर जुले भर में कई कारिक्रमों का हुआ आयोजन डियम ने हरी जंडी दिखा कर जागरुकता रत को किया रवाना और शुक्रवार को मनाये जाएगा तिलका माजी भागलपूर विश्विध्याले का साथमा स्थापना दिवर शारी तैयारी हुई पूरी फिलाल इस ब्लेटीन में इतना ही नमस्कार